गुड मॉनिंग स्टूडेंट आज हम हिंदी में चित्र पैचान करके शब बनाना सीखेंगे हम चित्र को देखेंगे वो चित्र किस चीज़ का है और हम दो अक्षिरों के जोड से उचित्र का नाम लिखेंगे जैसे कि ये ये है थन तो थन कैसे लिखते है बेटा पहले लिखेंगे थ थ जमामे न थन अब ये देखो बेटा किसी का चित्र है ये तो फल है तो फल कैसे लिखेंगे बेटा फ जमामे ल फाला वेरी गूड फाला फल ये किसी का पिच्चर है बेटा ये है जग तो जग कैसे लिखते है जग जमामे ग जग जग ये है चित्रवन का तो वन कैसे लिखेंगे बेटा व जमामे न वाना वन ये देखो बेटा ये है साब और ये है साब का फन तो फन कैसे लिखेंगे फ न फाना फन और ये क्या है बेटा ये है चित्र रस का गिलास में क्या है रस तो रस कैसे लिखेंगे र और ये है बेटा आपकी दादा जी की छड़ तो छड़ कैसे लिखेंगे छड़ चड़ चड़ और ये चित्र है बेटा धन का तो धन कैसे लिखते हैं धन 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 और ये चित्र किस चीच का है बेटा बस तो बस कैसे लिखेंगे ब जमा मेस बस आगे देखें बेटा ये आया घर का चित्र तो लिखें घ जमा मेरा घरा घर और ये है हमारा खत तो खत कैसे लिखेंगे जमा मेत खता खत आगे देखें ये क्या कर रहे हैं ये तो लड़ रहे हैं तो क्या हुआ हमारा ल जमा मेर लड़ा लड़ तो हमने आज कौन कौन से चित्र देखें थाना थन फाला फल जगा जग वना वन फना फन रसा रस चड़ा चड़ धाना धन बसा बस घरा घर खता खत लडा लड तो आज हमने चित्र पेचान करके शब्दों को बनाना सीखा है